सबसे ज़्यादा जो चमक दिखा रहा है आज इंडेक्स वो है मेटल इंडेक्स का। आप अगर एफएनओ में देखेंगे तो टॉप गेनर हिंदुस्तान कॉपर, और हमने देखा था कि आपके ही चैनल पे कई सारे Experts के रडार पे हिंदुस्तान कॉपर का शेयर था। हमने एक अच्छा एक्शन इस काउंटर में ऑलरेडी देखा है, आज भी साढ़े आठ परसेंट की तेज़ी है। एक बार रुचित आप ही राय दीजिए हिंदुस्तान कॉपर पे कौन से नए लक्ष्य इस पे ध्यान में रखने चाहिए, और साथ ही कोई एन अन्य मेटल काउंटर जो कि आपके रडार पे हो, क्योंकि हम देख रहे हैं वेदांता में एक अच्छा ब्रेकआउट आ रहा है, एनएमडीसी में भी अच्छी तेजी है, जेएसडब्ल्यू, टाटा स्टील सब में अच्छा एक्शन देख रहे हैं और कई सारे काउंटर्स पिछले महीने से ही ब्रेकआउट दिखा रहे हैं अलग-अलग लेवल्स पे। आपका भरोसा सबसे ज्यादा किस पे है?
तो कुछ दिनों पहले भी आपके चैनल पे यही मेटल स्पेस की बात हो रही थी, जब हमने मेटल स्टॉक्स में कुछ अच्छे प्राइस वॉल्यूम एक्शन देखे थे और दो स्टॉक्स हमने बताए थे, वो था टाटा स्टील और Hind copper.
ओके।
Hind copper basically मुझे याद है जब वो कॉपर के प्राइसेस एकदम शूट अप हुए थे, उस टाइम पे हम बात कर रहे थे कि कॉपर के प्राइसेस अगर इतने चले हैं तो कौन से स्टॉक बेनिफिट हो सकते, तो उसमें हमने कहा था कि हिंद कॉपर चलेगा। और नो टाटा स्टील मेरा दूसरा पिक था within the metal space. Tata steel ने भी आज नए हाइस बनाए हैं, सो आई थिंक ये दोनों ही पिक मैं कंटिन्यू रखूंगा। अगर मेटल स्पेस में करंट लेवल से भी अगर और तेजी अगर आती है तो आउट परफॉर्मेंस ये दोनों स्टॉक्स में देखने मिल सकता है। तो high top high bottom structure, price volume action Hind copper में भी देखेंगे तो ये रिसेंट अपमूव्स है उसमें काफी अच्छे वॉल्यूम्स हुए। पहले जो रिसेंट हाइस थे 306 307 ऑलमोस्ट वो लेवल्स के आसपास हिंद कॉपर आया है, बट आई थिंक जैसे वॉल्यूम्स हो रहे हैं आई डोंट थिंक ये यहाँ पे रुकेगा और पॉसिबिलिटी है कि 325 से 327 तक के लेवल्स हिंद कॉपर में देखने मिल सकते हैं। तो कुछ भी छोटे मोटे डिप्स आए, अभी आज तो ऑलरेडी 8% ऊपर है, तो वो छोटे मोटे डिप्स अगर मिलते हैं नेक्स्ट एक दो ट्रेडिंग सेशंस में तो डिप्स पे हिंद कॉपर और टाटा स्टील ये दोनों प्रिफर्ड पिक्स है with in the metal space.
तो अरे एक चीज तो मैं बिल्कुल अग्री करता हूँ कि ये जो स्पेस है यहाँ पे बहुत ही you know अच्छा ट्रैक्शन है, बट ये जो कुछ स्टॉक्स आपने मेंशन किए इनमें you know एक बहुत ही शार्प सडन सर्ज जो है ये आज देखने मिल रहा है। अगर हम आज का मूव you know count ना करें तो तीनों ही स्टॉक्स एक्चुअली बहुत ही शार्प डाउनटर्न में रहे हैं, you know most of them trading below their 200 day moving average as well. तो अब वॉल्यूम्स तो देखिए आज यहाँ पे you know for the time that has passed अच्छा पिकअप हुआ है, प्राइस एक्शन में भी तब्दील हुए हैं ये। एनआरबी बेरिंग्स की ही बात कर सकते हैं, बाकी दो स्टॉक्स तो you know upper circuit में लॉक्ड हैं। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ट्रेडिंग के लिहाज से लेना चाहें तो you know upside जो है ये और मिल सकती है, लेकिन स्टॉप लॉसेस जो है उनको टाइट लेके चलें।
एक अच्छा अप मूव है और स्टॉक डे हाई के करीब ट्रेड कर रहा है, विच सजेस्ट्स कि शायद यहाँ पे थोड़ा सा और अपसाइड यहाँ पे बन सकता है। तो क्या टारगेट्स होने चाहिए आपके? 308 और 316 के लेवल्स जो है ये आपके लिए ऐसा टारगेट एक्ट करना चाहिए। 285 यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। बट पोजिशनल बेट के लिए I think it's a little too early. This is the first day जहां पे ये तीनों ही स्टॉक्स जो हैं ये एक इतना शार्प सर्ज दिखा रहे हैं, तो एक दिन का और वेट करें अगर पोजिशनल बेट लेना चाहें तो।
यहाँ पे आप 308 तक के लक्ष्य ध्यान में रख सकते हैं, पर पोजिशनली स्टॉप लॉस के साथ इसमें खेलें। कई सारे सडन मूव्स हैं, उससे आप बच के रहिए और साथ ही स्टॉप लॉस लगाना ना भूलें।